तो आज हम world history के लेक्चर नंबर 10 में american revolution को शुरुआत करने वाले हैं। अब तक हम world history के 9 लेक्चर्स कंप्लीट कर चुके थे। चलिए आज का लेक्चर नंबर 10 जो है इसकी शुरुआत करें। अब ये जो वर्ड है that is American और रिवॉल्यूशन, इसमें रिवॉल्यूशन क्या होता है इसका पहले मीनिंग जान लेते हैं, फिर आपको पता ही चल जाएगा american revolution क्या होगा। तो रिवॉल्यूशन यानी क्या, जैसे कि हम ये रिवॉल्यूशन ये जो वर्ड है इसमें हम रिवॉल्यूशन ये वर्ड को इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन को पढ़ते वक्त भी हमको ये वर्ड आया था। अब ये जो वर्ड है ये वर्ड का मीनिंग क्या है, what is the meaning of revolution, ये हमारा पहला सवाल है, इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले revolution, as you know from your studies, the study of the industrial revolution, industrial revolution हमने पढ़ा तब हमें क्या पता चला, रिवॉल्यूशन यानी एक ड्रास्टिक और रेडिकल चेंज आ रहा है। किसी भी चीज में जब बहुत ड्रास्टिक चेंज आता है, बहुत बड़ा चेंज आता है, उसे रिवॉल्यूशन कहा जाता है। रिवॉल्यूशन जो होता है ये can be, यानी ये हो सकता है कि सडन ओवरथ्रो हो, अचानक से जो भी एस्टेब्लिश्ड गवर्नमेंट है, जो भी गवर्नमेंट बनी है या जो भी सिस्टम चल रहा है, जो फोर्स से चलाया जा रहा है, उसको कहीं ना कहीं सडनली ओवरथ्रो कर दिया जाता है, सडनली उसे खत्म कर दिया जाता है और वहां ब्लड शेड भी हो सकता है, वहां लोगों का खून भी बह सकता है रिवॉल्यूशन में। उसके साथ साथ हम कह सकते हैं it can also be the great change that comes slowly and peacefully, ये भी हो सकता है। देखिए मैंने क्या बोला, सबसे पहले ये कोई सडन ओवरथ्रो भी हो सकता है, दूसरा ये स्लोली और पीसफुली आया हुआ चेंज भी हो सकता है। रिवॉल्यूशन कोई भी चीज हो सकती है जिसमें पुरानी चीजें बदल दी जा रही है। However you should remember that every change of government is not a revolution, ये भी याद रखिएगा। हर एक जगह जहां पे गवर्नमेंट को चेंज किया जा रहा है उसे रिवॉल्यूशन नहीं कहा जाता है, क्योंकि रिवॉल्यूशन में फंडामेंटल चेंज किया जा रहा है in the entire political system of the country, यानी इसमें पूरा सिस्टम ही बदला जा रहा है रिवॉल्यूशन में। बाकी वक्त आप कह सकते हो कि जो गवर्नमेंट है सिर्फ उसी को बदला जा रहा है। आप तो वोटिंग के थ्रू भी गवर्नमेंट को बदल सकते हैं, बट वोटिंग यानी रिवॉल्यूशन नहीं, रिवॉल्यूशन यानी पूरा पॉलिटिकल सिस्टम जो देश का है वो बदल दिया जा रहा है, जो नेचर ऑफ the government है उसको बदल दिया जा रहा है, या फिर क्लास और क्लासेस जो पॉलिटिकल पावर को होल्ड कर रहे थे उनको कहीं ना कहीं यहाँ चेंज कर दिया जा रहा है। And also in the aims of the government, ये चीजें जो गवर्नमेंट के एम थे उसमें भी चेंज लाया जा रहा है, इसको हम रिवॉल्यूशन कह सकते हैं। तो रिवॉल्यूशन जो है उसमें people do not usually revolt against government, है ना। यूजुअली आपने कहाँ देखा है कि लोग जा रहे और गवर्नमेंट के खिलाफ कहीं ना कहीं रिवोल्ट किए जा रहे, बट रिवोल्ट या क्रांति जो होती है वो कब होती है पता है? जब उन्हें ये पता चलता है कि अब वो इस तरह से नहीं रह सकते जिस तरह से गवर्नमेंट उन्हें रख रही है, अब वो पुराने तरीके से रहना चाहते हैं, unless they believe that it is no longer possible to live in the old way, है ना। तो उनको जब पता चल जाता है कि पूरा अभी जो गवर्नमेंट हमें जिस तरीके से चला रही है उस तरीके से हम रह नहीं सकते, तो उस वक्त लोग रिवोल्ट करते हैं सरकार के खिलाफ। रिवॉल्यूशन जो होते हैं occurs when an existing system becomes unbearable, है ना, जब लोगों को सहन नहीं हो रहा है या उनके लिए पॉसिबल नहीं हो रहा है मेजॉरिटी ऑफ पीपल के लिए कि वो चीज़ों के चलते रह सके, उस गवर्नमेंट के चलते रह सके, तो this in itself makes conditions ripe for setting up a new system. तब लोगों को ये लगता है कि अब नया सिस्टम आना चाहिए। आखिर कहा जाता है ना, necessity is the mother of invention. जब लोगों को कोई चीज़ नेसेसरी लगती है तो लोग उसको बराबर बदल देते हैं, उसका रास्ता निकाल लेते हैं। और रिवॉल्यूशन इसी कारण होता है, जब लोगों को नए सिस्टम की जरूरत पड़ती है और वो खुद नए सिस्टम को लेके आते हैं, और इसी को हम रिवॉल्यूशन कह सकते हैं। तो ये एक मीनिंग होता है रिवॉल्यूशन का। रिवॉल्यूशन के मीनिंग के बाद अब हम जाते हैं american revolution का आज हम इंट्रोडक्शन देखेंगे। जब american revolution का हम इंट्रोडक्शन देखते हैं तो हमें सबसे पहले पता चलता है कि कुछ इंग्लिशमैन जो है वो एक हम कहेंगे कि were battling at the home for improvement in parliament. ये चीज़ें मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। इंग्लिशमैन कुछ थे। अब क्या था कि किंग और पार्लियामेंट दो पावर्स हुआ करती थी कहीं ना कहीं इंग्लैंड में। अब ये दोनों के चलते किंग की पावर बहुत ज़्यादा थी और पार्लियामेंट की कुछ चलती नहीं थी। ऐसे वक्त पार्लियामेंट के इंप्रूवमेंट्स के लिए कुछ इंग्लिशमैन लड़ रहे थे, लोग कुछ लड़ रहे थे इंग्लिशमैन रिलीजन के रिफॉर्म के लिए, जैसे कि हमने पिछले कुछ लेक्चर्स में देखा है। और others were adventuring across Atlantic, है ना, कुछ लोग थे वो अटलांटिक के कोस्ट पे जाके अपनी कॉलोनीज बनाना चाह रहे थे ताकि वो अमेरिकन लोगों के साथ ट्रेड यानी कि व्यापार कर सके। अब आपको मैं जो मैप दिखाता हूँ उसमें अच्छे से देखिएगा और चीज़ों को समझिएगा। सो, इस मैप में आप देख सकते हैं कि यहाँ अटलांटिक ओशन और अटलांटिक ओशन के ये कोस्ट पे कुछ इंग्लिशमैन जो है वो अपनी कॉलोनीज बनाना चाहते थे ताकि वो अमेरिका के साथ ट्रेड कर सके। कोस्ट होता है ट्रेड के लिए बहुत अच्छा माना जाता है क्योंकि आप यहाँ से व्यापार कर सकते हो, आपकी शिप्स जो है वो यहाँ से वहाँ जा सकते हो। टोटल थर्टीन कॉलोनीज बनी हुई थी, ऐसा आपको यहाँ देखने मिलता है, है ना। Georgia, South Carolina, North Carolina, Virginia हो गया, मैरीलैंड हो गया, डेलावेयर हो गया, न्यू जर्सी, पेंसिल्वेन पेंसिल्वेनिया हो गया, New York, Connecticut, Rhodes Island, Massachusetts हो गया, न्यू हैम्पशायर हो गया, है ना, मेन हो गया, ये सब जो हो गया ये पूरे मैसाचुसेट्स का ही पार्ट था, ये जो मेन है वो। तो ऐसी थर्टीन कॉलोनीज आपको यहाँ पे देखने मिल रही थी जो कि ब्रिटिश की आपको देखने मिलती है। अब यहाँ पे क्या होता है कि ये सब जो कॉलोनीज है इसके थ्रू ये लोग कहीं ना कहीं ट्रेड करना चाहते थे, हम कहेंगे कि अमेरिका में। एंड उसके बाद क्या होता है, इन एटीन सेंचुरी यूरोपियन कंट्रीज जो है वो भी वहां पे सेटलमेंट्स करने लगी, वो भी अमेरिका में इंटरेस्टेड रहने लगी। नॉर्थ अमेरिका जो होता है उसमें जो कॉलोनीज थी उसको फ्रांस ने बनाया था। याद रखिएगा अमेरिका का जो नॉर्थ पार्ट था और साउथ पार्ट था, नॉर्थ में किसकी कॉलोनीज है? नॉर्थ में फ्रांस की कॉलोनीज थी, होलैंड की कॉलोनी थी, होलैंड के अलावा हम कहेंगे स्पेन की कॉलोनी थी, इन सब की यहाँ कॉलोनी बन जाती है, और इंग्लैंड की भी कॉलोनी थी। इन इतने सारे पावर्स आके जब अमेरिका पे अपनी कॉलोनीज बनाना शुरू कर देते हैं तो by in the eighteen century England जो है वो फ्रांस को यहाँ से बाहर कर देते हैं ईस्टर्न पार्ट से। अब ईस्ट पार्ट से अगर देखा गया तो फ्रांस को बाहर कर दिया जाता, सॉरी ईस्ट पार्ट पे अगर देखा तो फ्रांस को बाहर कर दिया जाता है।
ओके, अब फ्रांस तो इससे बाहर हो जाता है, उसके साथ साथ और कनाडा नाम का जो देश है वहां से भी बाहर कर दिया जाता है फ्रांस को। उसके अलावा she had earlier taken New Netherlands from Dutch, और डच से न्यू नेदरलैंड्स भी मिल चुका था, नेदरलैंड्स को भी अपने अंडर ले लेते हैं और उसका नाम न्यू नेदरलैंड्स का नाम चेंज करके न्यूयॉर्क किया जाता है। तो यहाँ पे आपको यहाँ जो कॉलोनी देखने मिल रही है न्यूयॉर्क या न्यू नेदरलैंड्स था, इसको ले लेते हैं और इसको अपने अंडर कर लेते हैं ब्रिटिश। ब्रिटिश ने बहुत सारी जो पावर्स थी इनको हरा के अपनी कमांड जमाने की कोशिश की ताकि वो डोमिनेंस दिखा सके अमेरिका के ट्रेड में, अमेरिका के व्यापार में, अमेरिका में पूरी तरह से। अब क्या होता है कि इंग्लिश कॉलोनीज जो अमेरिका में है, जिनका अब हम नाम देखते हैं, देखिए उसमें सबसे पहले आपको ये बता दूं, by the middle of eighteen century English की टोटल थर्टीन कॉलोनीज थी नॉर्थ अमेरिका में और अटलांटिक कोस्ट को लग के थी, जैसे कि आप देख रहे हैं टोटल थर्टीन कॉलोनीज लगी हुई है अटलांटिक कोस्ट को। और वो होने के अलावा मैं आपको ये बता दूं कि लैंडलेस पीजेंट हो गए, जो लोगों को रिलीजियस फ्रीडम होना वो हो गए, कुछ व्यापारी यानी ट्रेडर्स हो गए, कुछ प्रॉफिटियर्स हो गए जो कहीं ना कहीं हम कहेंगे कि प्रॉफिट बनाने के मोटिव से वहां पे आए हैं, वो लोग यहाँ पे सेटल हो जाते हैं। तो इस तरह के कुछ लोग वहां पे आके सेटल हो जाते हैं। अब सबसे पहले हम कहेंगे कि अमेरिका में आके ये लोग सेटल जब होने लगे तो ज़्यादातर जो पॉपुलेशन थी वो एक इंडिपेंडेंट फार्मर्स की थी, है ना। The bulk of population consisted of independent farmer, जो किसी के अंडर काम नहीं कर रहे, अपने खुद की खेती है और खुद के खेती पे कहीं ना कहीं खुद काम कर रहे हैं। उसके अलावा जो छोटी मोटी इंडस्ट्रीज थी, इन्फेंट इंडस्ट्री थी, जैसे कि वूल की इंडस्ट्री, फ्लैक्स की इंडस्ट्री या लेदर की इंडस्ट्री, ये इंडस्ट्री भी वहां पे डेवलप होने लगी। इन the north की अगर हम बात करें तो सबसे मेन जो चीजें लोग करते थे वो फिशिंग और शिप बिल्डिंग होने लगी। आप देख रहे हैं कि ये लोग कहीं ना कहीं नॉर्थ में शिप बिल्डिंग और फिशिंग करने लगे और साउथ में ज्यादातर फ्यूडल मैनर जैसी चीजें थी जहां पे लोग कहीं ना कहीं प्लांटेशन में चीजें कर रहे थे, यानी लोग बना रहे थे रॉ मटेरियल। देखा गया तो फ्यूडलिज्म क्या है ये मैंने आपको बताया था, मैनर्स क्या है ये भी बताया था। यहाँ पे जो चल रहा था वो टोबैको और मेनली कॉटन को यहाँ पे उगाया जा रहा था, है ना। और अगर देखा गया तो यहाँ इन चीजों के लिए स्लेव लेबर लाए जाते थे अफ्रीका से। अब आप क्या देख रहे हो अमेरिका की सिचुएशन कि नॉर्थ में अगर आप जाओगे तो वहां पे फिशिंग और शिप बिल्डिंग दिख रही है, अगर आप साउथ साइड जाओगे तो आपको वहां पे प्लांटेशन दिखता है। यानी हम कह सकते हैं कि मेनली रॉ मटेरियल जो है वो साउथ में अभी मिल रहा था अमेरिका के, और बाकी इंडस्ट्री के डेवलपमेंट के लिए शिप बिल्डिंग थी, ट्रेड था, व्यापार था, तो उसके लिए नॉर्थ एक अच्छी जगह मानी जा रही थी। अब ये दोनों चीजें जब यहाँ पे चल रही थी अमेरिका में, तो हर कॉलोनी में अपनी एक लोकल असेंबली थी जिसमें क्वालिफाइड वोटर्स हुआ करते थे। ये भी याद रखें, ये जो आपको कॉलोनीज दिख रही है ना, इसमें से हर कॉलोनी में एक तरह से ऐसा समझ जाए जैसे आज पार्लियामेंट होता है, जैसे आज स्टेट की असेंबली होती है, वैसे हर एक कॉलोनी में असेंबली हुआ करते थे जिसमें कुछ वोटर्स हुआ करते थे। ये जो असेंबलीज थी इनका काम था लॉ इनएक्ट करना। जैसे कि आज भी इंडिया में या फिर किसी भी देश में असेंबलीज का काम होता है लॉ बनाना, वैसे ये पूरे जो थर्टीन स्टेट्स है, थर्टीन कॉलोनीज है, यहाँ पे भी आपको दिख रहा है कि लॉ बनाने का काम करने के लिए असेंबली वहाँ पे थी। लॉ किस चीज़ पे बनाते थे, तो मेनली लोकल मैटर्स हो गए या टैक्स कौन से लगाने हैं इस पे हो गए, इस पे वो लोग कहीं ना कहीं टैक्स ये एक्ट बनाते थे। ये जो कॉलोनीज थी, हम कहेंगे ये जो असेंबलीज है, however they were under the rule of mother country, है ना। तो जो देश है अमेरिका उसके ही अंडर ये असेंबलीज आया करती थी जो अपने देश का अपना काम कर रहे थे। और ये लोग तो कॉलोनी में आए यानी व्यापारी करके सेटल हुए थे जो इंग्लैंड से आए हैं। बाय एटीन सेंचुरी क्या हो जाता है, जो कॉलोनिस्ट होते हैं found the law which English government imposed upon them more and more objectionable, है ना। तो यही हो रहा था, कॉलोनिस्ट जो लोग थे जो यहाँ पे अपनी कॉलोनी सेटल करके बैठे, उनको जो यहाँ लॉ बनाए जा रहे थे यूएसए के चलते, वो यहाँ पे देखे जा रहे थे कि वो उनको बिल्कुल पसंद नहीं आ रहे थे इंग्लिश गवर्नमेंट, है ना, जो इन पे लगा रही थी। अगर देखा गया तो कॉलोनिस्ट जो है found new law which English government impose upon them more and more objectionable. तो यहाँ पे हम कह सकते हैं जो कॉलोनिस्ट है यानी जिनके ऊपर ये लोग रूल कर रहे हैं वो अमेरिका के वो लोगों को जो ब्रिटिश अपने पास से कुछ चीजें लॉज लेके आ रहे थे और इनको इम्पोज कर रहे थे, ये इनको पसंद नहीं आएंगे, ऑब्जेक्शनेबल रहेगा। ये खुद अपने काम कर सकते हैं ना, तो आप क्यों इन पे लॉ लगा के लाद रहे हैं, क्यों आप इन पे लॉ लगा के इनके ऊपर उसको कंपलसरी कर रहे हैं कि आप फॉलो करो। इस कारण इनके मन में फीलिंग आती है कि भाई ये लोग हमारे अभी पॉलिटिकल मैटर्स में ये क्यों आए थे, ये आए थे ताकि व्यापार करने, अभी हमारे पॉलिटिकल मैटर्स में भी इंटरफियर कर रहे हैं, ये चीज़ें बिल्कुल हमें सहन नहीं होगी, हम इस पे ऑब्जेक्शन लेंगे और हम इसके चलते इन लोगों से अपना इंडिपेंडेंस मांगेंगे। तो यहाँ हम यही देखते हैं the idea of being an independent nation ये यहाँ से शुरू होती है, ये यहाँ पे डेवलप होती है। एक रिवॉल्यूशनरी वॉर हो जाता है, कॉलोनिस्ट को फिर धीरे धीरे इंडिपेंडेंस मिल जाता है, अमेरिका को इंडिपेंडेंस मिल जाता है। यही वो वॉर है जिसको हमें पढ़ना पड़ता है, हम जिसको कहते हैं american revolution में। तो ये जो american revolution था इसका हमने अभी तो इंट्रोडक्शन देखा है कि किस तरह से अमेरिका था। अब हमें आगे देखना है कि होने क्या वाला है। तो ये जो american revolution ये जो टॉपिक है ये काफ़ी एक बड़ा टॉपिक होता है, इसीलिए हमें इसको कुछ पार्ट्स में डिवाइड करके इसे पढ़ना होता है ताकि हम इसे डिटेल्ड स्टडी कर सकें और बहुत अच्छे से समझ सकें। तो आगे आने वाले वीडियो में हम कॉजेस ऑफ वॉर पढ़ने वाले, मैसाचुसेट्स असेंबली पढ़ने वाले, Boston Tea Party, Philadelphia Congress and Declaration of Independence पढ़ेंगे, द वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस पढ़ेंगे, अमेरिकन constitution कैसे आया वो देखेंगे, सिग्निफिकेंस देखेंगे american revolution का और एक नेशन कैसे बनता है ये देखेंगे। तो अगले वीडियोस में हमें ये सब टॉपिक्स जो है इन्हें कवर करना है।